Earth Education Centre में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे Circulatory system का परिसंचरण तंत्र का MCQ। sk jha sir की साइंस की बुक की Biology का चल रहा है परिसंचरण तंत्र का। इसका हम लोग थ्योरी सेक्शन अच्छे से पढ़ चुके हैं। अब इसका MCQ हम लोग लगाएंगे। MCQ को मैंने दो भागों में बांट दिया है क्योंकि इसमें लगभग 92 क्वेश्चन है, तो 45 क्वेश्चन इसमें हम लोग करने वाले हैं। यदि इस चैनल पर आप लोग पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि इसके साथ ही Gs pointer भी इस पर चल रहा है। प्राचीन इतिहास समाप्त हो चुका है, आज से मध्यकालीन इतिहास की शुरुआत भी इस चैनल के माध्यम से हो जाएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला सवाल है, वह विकल्प चुने जो संवहनीय तंत्र के संदर्भ में सत्य नहीं है। लाल रक्त संवहनी संयोजन ऊतक है। आरबीसी एक कनेक्टिव टिश्यू है, बिल्कुल सही है। मानव आरबीसी का जो जीवन काल होता है 115 से 120 दिनों तक होता है, ये भी बिल्कुल सही है। एक वयस्क व्यक्ति लगभग साढ़े छः से आठ लीटर तक रक्त होता है, ये भी बिल्कुल सही है। यह शरीर का वजन का 1.7 से 1.8 होता है, ये गलत है। जो रक्त होता है वो शरीर के वजन का 7% होता है, ना कि 1.7 से 1.8 के बीच 7% होता है। दूसरा सवाल, परिसंचरण तंत्र के बारे में निम्न में से कौन सा विकल्प नहीं है? परिसंचरण तंत्र मनुष्य के कुल भार का 7 से 8% होता है, ये बिल्कुल सही है। थोड़ा सा हम्म, अब सही है, 7 से 8% होता है, ये बिल्कुल सही है। आरबीसी का यानी लाल रुधिर कणिकाओं की आयु 115 से 120 दिनों के बीच होती है, बिल्कुल सही है। एक वयस्क मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा 6.8 लीटर होती है, ये भी बिल्कुल सही है। केवल रक्त ही श्वेत प्रवाही संयोजी ऊतक है, ये गलत है। केवल श्वेत रक्त नहीं, लाल रक्त कणिकाएं भी क्या है, कनेक्टिव टिश्यू है। समान मानव रक्त है उदासीन, थोड़ा अम्लीय, अम्लीय एवं क्षारीय परिवर्तन, थोड़ा क्षारीय। इसका सही आंसर होगा थोड़ा क्षारीय, क्योंकि रक्त का पीएच मान 7.4 होता है और जिस जो 7 से कम हो वो अम्लीय, और 7 जो हो वो उदासीन, और 7 से ज़्यादा जो हो वो क्षारीय प्रवृत्ति की होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा थोड़ा क्षारीय। एक स्वस्थ मनुष्य, एक स्वस्थ व्यक्ति का रक्त दाब होता है, इसका सही आंसर होगा सी, एक सौ बीस बाई अस्सी एम एच होता है।
रक्त का कौन सा घटक भोजन अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन नाइट्रोजन युक्त कचरे में परिवहन करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्लाज्मा। क्या हो जाएगा? प्लाज्मा। निम्नलिखित में से कौन सा प्लाज्मा प्रोटीन रक्त को रक्त के स्कंदन में निहित है? इसका सही आंसर होगा फाइब्रिनोजेन। फाइब्रिनोजेन जो होता है प्लाज्मा प्रोटीन के रक्त को स्कंदन करने में सहायक होता है। एक पारंपरिक रक्तचाप मापने वाला उपकरण जिसमें चिकित्सक के पारे का कॉलम में उतार चढ़ाव नजर आता है, हस्तचालित वायु पंप किससे जुड़ा रहता है? इसका सही आंसर है मरकरी, उसमें भरा हुआ रहता है मरकरी कॉलम से। इनमें से कौन सा रक्त यूनिवर्सल यानी सार्वभौमिक दाता है? इसका सही आंसर है ओ। ओ में क्या होता है? एंटीजन मौजूद नहीं होता है, जिसके कारण से यह किसी भी ब्लड ग्रुप को रक्त प्रोवाइड रक्त दे सकता है, प्रोवाइड करा सकता है, लेकिन एंटीबॉडी इसमें ए बी मौजूद होता है, लेकिन एंटीजीन इसमें मौजूद नहीं होता है। इस कारण से इसे सार्वभौमिक यानी सर्वदाता कहा जाता है, यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। जबकि वहीं ए बी की बात करें तो सर्वग्राही कहा जाता है, क्योंकि इसमें एंटीबॉडी मौजूद हो, एंटीजीन मौजूद होता है, लेकिन एंटीबॉडी इसमें मौजूद नहीं होता है। इनमें से कौन सा एक रक्त समूह नहीं है? तो आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि सी जो है कोई ब्लड ग्रुप नहीं है। निम्नलिखित में से किस रक्त समूह को सार्वभौमिक यानी दाता के रूप में जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओ। सार्वभौमिक यानी सर्वदाता जो होता है वो ओ होता है, सर्वग्राही ए बी होता है। मानव रक्त का पीएच मान स्तर होता है, इसका सही आंसर होगा सेवन से सेवन पॉइंट फोर के बीच में होता है। रक्त में पाए जाने वाले डैश शरीर के ऑक्सीजन का परिवहन के लिए जिम्मेदार होता है। इसका सही आंसर होगा आरबीसी, रेड ब्लड कैप्सूल जो होता है, लाल रक्त कोशिकाएं, वो शरीर के शरीर में ऑक्सीजन परिवहन करने के लिए जिम्मेदार होता है। रक्त का इनमें से कौन सा घटक ऑक्सीजन का परिवहन करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा आरबीसी यानी लाल रक्त कणिकाएं।
वायवीय श्वसन क्या है? इसका सही आंसर है जाए ऑक्सीजन की उपस्थिति में श्वसन करना। रक्त का वह भाग जिसमें बानवे परसेंट जल और शेष आठ परसेंट प्रोटीन, खनिज, हार्मोन, एंजाइम एवं अन्य पदार्थ होता है। इसका सही आंसर होगा डी। प्लाज्मा जो है, प्लाज्मा में बानवे परसेंट जल होती है और शेष आठ परसेंट में प्रोटीन, खनिज, हार्मोन, एंजाइम एवं अन्य पदार्थ होते हैं। मानव शरीर में किस अंग पर एंजियोप्लास्टी की जाती है? इसका सही आंसर होगा सी, हृदय में। हीमोग्लोबिन में निम्नलिखित में से कौन सी धातु मौजूद होती है? इसका सही आंसर होगा लोहा, अर्थात Fe। कहीं कहीं आपको Fe भी मिल जाएगा। हीमोग्लोबिन में पाया जाता है। इसका सही आंसर होगा रक्त। हीमोग्लोबिन में मौजूद प्रोटीन है। इसका सही आंसर होगा ग्लोब्यूलिन। ग्लोब्यूलिन जो होता है हीमोग्लोबिन में मौजूद प्रोटीन होता है। आगे, मानव शरीर की मानव शरीर की पल्स दर की जांच क्यों की जाती है? इसका सही आंसर होगा शरीर के फंक्शनिंग जांचने के लिए मानव शरीर की पल्स दर को जांच की जाती है। मानव हृदय का हृदय का समान धड़कन औसत दर होती है। इसका सही आंसर हो जाएगा साठ से एक सौ के बीच। मानव रक्त प्लेटलेट छोड़ते हैं जो रक्त रक्त को थक्के बनाने क्लोटिंग में मदद करता है। इसका सही आंसर हो जाएगा प्रोथ्रोम्बिन। प्रोथ्रोम्बिन जो होता है मानव रक्त के प्लेटलेट को रक्त को थक्के बनाने यानी रक्त को क्लोटिंग करने में मदद करता है। रक्त का सफेद रक्त कण है। इसका सही आंसर हो जाएगा शरीर के संक्रमण से बचाते हैं। डब्ल्यूबीसी का काम जो है वो होता है शरीर के संक्रमण से लड़ने का काम करता है डब्ल्यूबीसी यानी व्हाइट ब्लड सर्कुलेशन। आंतरिक गति निर्धारक मानव शरीर में निम्नलिखित अंगों में से कहाँ स्थित होता है? इसका सही आंसर होगा दिल में। ए, बी और ओ खून प्रणाली का आविष्कार किसने किया था? इसका सही आंसर होगा कार्ल लैंडस्टीनर ने ए, बी और ओ ग्रुप समूह का खोज किए थे। एक वयस्क मानव शरीर में कितना लीटर खून होता है? इसका सही आंसर होगा पाँच लीटर। निम्नलिखित में से कौन सा हृदय के कार्य को अधिक उपयुक्त रूप से बताता है? इसका सही आंसर होगा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, अर्थात कहीं कहीं आपको ईसीजी भी मिल जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा हृदय के कार्य को अधिक उपयुक्त रूप से बताता है? तो हो जाएगा ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। मानव रक्त का पीएच मान लगभग क्या है? इसका सही आंसर है इसमें सेवन पॉइंट फोर। ए बी रक्त वर्ग वाला एक व्यक्ति ए बी और ओ रक्त वर्ग वाले लोगों को रक्तदान कर सकता है, ये गलत है। सार्वभौमिक रक्तदाता कहा जाता है, दाता नहीं होता है, किसी भी वर्ग से रक्त ले सकता है। इसका आंसर बिल्कुल सही है, सी होगा। ए बी रक्त वर्ग वाले एक व्यक्ति किसी भी वर्ग से रक्त ले सकते हैं क्योंकि इसमें एंटीबॉडी मौजूद नहीं होता है और जबकि इसमें एंटीजन मौजूद होता है। वहीं ओ की बात की जाए तो इसमें एंटीजन मौजूद नहीं होता है और एंटीबॉडी मौजूद ए बी होता है। समान स्वास्थ्य के लिए रक्त के पीएच की सीमा कितनी होती है? इसका सही आंसर हो जाएगा सी, सेवन पॉइंट थ्री फाइव से सेवन पॉइंट फोर फाइव के बीच में। रक्त एक ऊतक है, रक्त एक ऊतक है। इसका सही आंसर हो जाएगा रक्त एक कनेक्टिव टिश्यू है, blood is a connective tissue, संयोजी ऊतक हो जाएगा। इसका आंसर सी हो जाएगा। मानव शरीर में मौजूद निम्नलिखित कोशिकाओं में से किसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा आरबीसी, क्योंकि आरबीसी का आरबीसी जो होता है लाल रक्त खून जो होता है हीमोग्लोबिन के कारण होता है, इसमें और माइटोकॉन्ड्रिया मौजूद नहीं होता है। निम्नलिखित में से कौन सा अशुद्ध रक्त संचार करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा प्लोमेनरी धमनी। प्लोमेनरी धमनी जो होता है वो क्या करता है? अशुद्ध रक्त को संचार करता है।
और पल्मोनरी शिरा जो है वो शुद्ध रक्त का संचार करता है। वास्तविक में धमनी जो होता है शुद्ध रक्त का संचार करता है, लेकिन एक अपवाद है पल्मोनरी धमनी जो कि अशुद्ध रक्त का संचार करता है, और शिरा जो होता है वो अशुद्ध रक्त का संचार करता है, लेकिन एक्सेप्शन है पल्मोनरी शिरा जो होता है वो शुद्ध रक्त का संचार करता है। तो इसके अनुसार इसका आंसर हो जाएगा पल्मोनरी धमनी हो जाएगा, जो कि अशुद्ध रक्त का संचार करता है। निम्नलिखित में से कौन सा कोलेस्ट्रॉल का उल्लेख नहीं करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा सी, रेसस फैक्टर जो है कोलेस्ट्रॉल का उल्लेख नहीं करता है। धमनियां रक्त का वहन करती है जो कि भरी होती है। इसका सही आंसर होगा ए, ऑक्सीजन से धमनियां भरी होती है। प्लाज्मा जो रक्त का एक संगठन है, एक है। प्लाज्मा एक द्रव है, क्योंकि प्लाज्मा में क्या होता है, नब्बे परसेंट द्रव भरा रहता है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लाल रुधिर कणिकाओं के बारे में सही नहीं है? कार्य ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन बिल्कुल सही है। आकृति वृत्तीय या उभयावतल ये भी बिल्कुल सही है। लंबाई 5.7 यूएम ये बिल्कुल गलत है। हीमोग्लोबिन मौजूद होता है ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा कौन सा सही नहीं है, तो आंसर हो जाएगा सी। निम्नलिखित में से कौन सी नस शरीर के पूर्ववर्ती हिस्सों में से रक्त एकत्र करता है? इसका सही आंसर हो जाएगा सुपीरियर वेना कावा। याद रखिएगा, कौन सी नस शरीर के पूर्ववर्ती हिस्सों से रक्त एकत्र करता है? Superior vena cava. वह विकल्प चुने जो परिसंचरण तंत्र के बारे में सत्य नहीं है। रक्त लाल संवहनी संयोजी ऊतक है, ये बिल्कुल सही है। एक वयस्क व्यक्ति लगभग 6.8 लीटर रक्त होता है, ये भी बिल्कुल सही है। मानव 6.8 लीटर रक्त होता है, ये बिल्कुल सही है। मानव लाल रुधिर कणिकाओं आरबीसी का जीवन काल 115 से 120 दिनों के बीच होता है, बिल्कुल सही। वह शरीर का भाग का लगभग 17 से 18% भाग होता है, ये बिल्कुल गलत है कि क्योंकि मानव शरीर में जो रक्त होता है वो शरीर के वजन का 7 से 8% तक ही होता है। समान मानव का खून बहने का समय और जमने का समय क्रमशः डैश और डैश होता है। इसका सही आंसर है मानव शरीर में खून बहने का समय जो होता है 2 से 7 मिनट और 3 से 10 मिनट के बीच में होता है।
जमने में टाइम तीन से दस मिनट लगते हैं, जबकि बहने में दो से सात मिनट। मानव रक्त की सबसे बड़ी कनिकाएं होती है। इसका सही आंसर होगा डी, श्वेत कणिकाएं जो होती है, डब्ल्यूबीसी जो होती है, मानव रक्त की सबसे बड़ी कणिकाएं होती है। डैश में तंतुबंध नहीं होते हैं। इसका सही आंसर है रक्त। रक्त में तंतुबंध नहीं होते हैं। हीमोग्लोबिन निम्नलिखित में से कौन सी धातु मौजूद होती है? हम लोग क्या पढ़े थे पहले? लोहा, आयरन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एफ ई। उसका क्या होता है फार्मूला? एफ ई होता है, रासायनिक सूत्र एफ ई होता है। हृदय पेशी कोशिकाएं होती है। हृदय पेशी कोशिकाएं जो होती है बेलनाकार होती है, बिल्कुल सही। शाखायुक्त और एक नाभिकीय यानी यूनिक्लिएट होती है। निम्नलिखित में से कौन सी नलिका है जो दिल से निकलती है और शरीर में विभिन्न अंगों में रक्त संचारित करती है? इसका सही आंसर होगा धमनी। इस तरह से हमने इसका पार्ट वन पूरा अच्छे तरीके से कवर कर लिया है। अब इसका पार्ट टू में 45 MCQ हम लोग लगाएंगे। तो यदि आपको यह वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें और जितना हो सके अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि इनका लाभ वो भी उठा सके। और इसका नेक्स्ट सीरीज भी जल्द ही अपलोड किया जाएगा। आज इसमें Gs pointer का मध्यकालीन भारत की शुरुआत हो रही है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मध्यकालीन भारत के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।